So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है ना वो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। पर बहुत से टाइम आपने ये सोचे भी होंगे या आप ये प्लान कर भी रहे होंगे, लाइक बहुत से ऐसी गाड़ियाँ होती है जो कि पुलिस द्वारा सीज की जाती है। अब उस गाड़ी को सीज करने का रीज़न क्या है वो कई सारे हो सकते हैं, लेकिन फ्रेंड आपके माइंड में काफ़ी टाइम ये क्वेश्चन आया होगा कि ऐसी सीज गाड़ियां क्या हम खरीद सकते हैं, क्या इसका कहीं पे ऑक्शन होता है और आखिर इसका Process क्या होता है। अगर हम ये कोई गाड़ी परचेस करना चाहें, हमें कोई गाड़ी ऐसी पसंद आती है जो कि पुलिस ने सीज करी है, तो ऐसी गाड़ी क्या हम परचेस कर सकते हैं या नहीं, और अगर परचेस कर सकते हैं तो इसका ऑक्शन कहाँ होता है या फिर हम डायरेक्टली कहाँ से परचेस कर सकते हैं, इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा आपको और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। सो फ्रेंड ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान, बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड सबसे पहले तो मैं बता दूं कि जो भी गाड़ियां सीज की जाती है उसका कोई ना कोई रीज़न होता है, लाइक बहुत ही बड़ा रीज़न होगा तभी वो गाड़ी सीज हुई है। मीन्स काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो सकता है कोई केस हुआ हो उस व्हीकल के ऊपर या फिर कोई ज़्यादा बड़ा वॉयलेशन हुआ है, उसी केस में गाड़ी को सीज़ किया जाता है। तो सबसे पहले आपको माइंड में ये तो आपको पता होगा कि अगर कोई बड़ा केस हुआ है उस गाड़ी के ऊपर तभी वो गाड़ी को सीज़ किया गया है, अदरवाइज़ कोई भी ऐसे रीज़न से गाड़ी सीज़ नहीं होती है। लाइक चालान वालान कर दिया जाता है लेकिन गाड़ी सीज़ तभी होती है जब बहुत बड़ा उसके ऊपर कोई केस हुआ हो। लाइक ये रीज़न तो आपको पता है। अब वो जो भी गाड़ी पुलिस सीज़ करती है और जिसकी भी वो गाड़ी है उसके ऊपर कोई ना कोई केस जो है वो पुलिस फाइल करती है, मीन्स जो भी केस है उसके ऊपर लगाती है। अगर मैं बात करूं तो ऐसे केस 10 से 15 साल तक भी चल जाते हैं, मीन्स 10 से 15 साल वो केस चलता ही रहता है। अब मैं बात करता हूँ क्या ये ऐसी गाड़ियाँ बिकती है या नहीं, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, मैं यस ये गाड़ियाँ बिकती है, लेकिन किस तरीके से बिकती है उसके बारे में सबसे पहले बात करूंगा। फ्रेंड अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं कोई यार्ड में चले जाऊं जहां पे सीज गाड़ियां खड़ी है और मैं कोई एक गाड़ी पे हाथ लग के बता दूं कि मुझे ये गाड़ी पसंद है, मैं ये गाड़ी लेना चाहता हूं, तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, रूल के हिसाब से कोई भी इंडिविजुअल पर्सन इस व्हीकल को खरीद नहीं सकता है। कोई भी एक गाड़ी आपको पसंद अगर आती है तो वो आप सिंगल गाड़ी नहीं खरीद सकते हो, ऐसा कोई भी रूल नहीं है। इसके लिए एक टेंडर निकलता है। अब टेंडर का मतलब ये होता है फ्रेंड, एक तरह से बल्क में गाड़ियां, अगर सारे ऐसे गाड़ियों को निकाला जाता है जिसके केस ख़त्म हो गए हैं और जो कि अपनी गाड़ियों को वापस लेने आया ही नहीं है, लाइक ऐसी गाड़ियों को 10-15 साल भी हो जाते हैं, उसके बाद टेंडर एक निकलता है। अब टेंडर में होता क्या है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि इंडिविजुअल कोई एक गाड़ी है उसे कोई सेल करने निकाल रहे हैं, ऐसा नहीं है। टेंडर के अंदर मतलब बल्क 50 गाड़ियाँ, 100 गाड़ियाँ या 150 गाड़ियां भी इसके अंदर हो सकती है। ऐसी सारा कॉम्बो या फिर आप कह सकते हो बल्क में जो टेंडर निकलता है। अगर कोई भी परचेस करना चाहे तो उसे 100-150 का जो बल्क है वो खरीदना पड़ेगा।
इसके ऊपर हो सकता है ऑक्शन लगे, लाइक जो भी बोली लगे, जो जितने में खरीदता है, लेकिन इंडिविजुअल कोई एक सिंगल गाड़ी आप नहीं खरीद सकते हो। अगर आपको बल्क में गाड़ी खरीदना है तो वो आप खरीद सकते हो। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, गाड़ी को वैसे ही 10 से 15 साल हो गए हैं, मीन्स उसकी आरसी जो है वो वैलिड तो होंगी नहीं, मीन्स गाड़ी भी पूरी एक्सपायर हो गई है। तो ऐसा गाड़ी लेके आपको मतलब ही क्या है जो कि सारा मतलब जिसके डॉक्यूमेंट पूरे एक्सपायर हो और आप वो गाड़ी को अगर लेके मार्केट में उतरे, रोड पे उतरे तो आपको चालान हो जाए। ऐसी गाड़ी लेके कोई भी मतलब नहीं है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं जो बल्क में ऑर्डर निकलते हैं, जो टेंडर निकलता है, उसमें लोगों को क्या फ़ायदा होता है, तो बेसिकली फ्रेंड वो ऐसे लोग परचेस करते हैं जिसे लाइक जो स्क्रैपिंग का जिसका वर्क है तो वो गाड़ी को लेकर स्क्रैप कर सकता है। साथ साथ कोई ऐसा पर्सन जिसके जो ऑटोमोटिव पार्ट्स होते हैं, लाइक जो पुराने पार्ट्स होते हैं उसका बिजनेस करता है, तो ऐसे लोग ये चीज़ को परचेस कर सकते हैं। और ऐसे ही लोग ये गाड़ियों को परचेस करते हैं जिसको स्क्रैपिंग का बिजनेस करना है या फिर कोई पुरानी गाड़ी जो खड़ी है उसके अंदर से पार्ट निकाल कर किसी दूसरी गाड़ी के अंदर असेंबल करना या कुछ और यूज़ में लेना, सो ऐसे लोग उस गाड़ियों को परचेस करते हैं। लेकिन अगर नॉर्मल पर्सन देखा जाए, इंडिविजुअल हम जैसे, तो ऐसे केस में किसी को भी बेचा नहीं जाता है, कोई सिंगल गाड़ी आप नहीं खरीद सकते हो। तो ये चीज़ आपको पता चल गई होंगी। अब फ्रेंड एक और एक क्वेश्चन आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा कि लोग गाड़ियां अपनी लेके क्यों नहीं जाते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि उस गाड़ियों के ऊपर चलता है केस। अब केस जो होता है वो जाता है कोर्ट के अंदर। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि जो भी पर्सन है, जो भी ओनर है, उसके ऊपर कोर्ट एक फ़ाइन भी लगाती है। फॉर एग्जांपल आपकी गाड़ी 5 लाख की है और जो आपका केस है वो कोर्ट में चल रहा है, तो कोर्ट इतना ज़्यादा फाइन लगा देती है। कई बार कोर्ट ये करता है कि जितनी आपकी गाड़ी की वैल्यू है उससे 2 गुना या फिर उससे ज़्यादा ही आपके ऊपर फाइन लगा देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी 5 लाख की गाड़ी है और वो पुलिस ने सीज करी है और कोर्ट आपके ऊपर अगर 6 लाख का फाइन लगा दे, तो कौन बंदा है जो कि वो गाड़ी को छुड़वाने जाएगा और जो 6 लाख पे करके वो 5 लाख की गाड़ी को लेगा। कोई भी यही सोचेगा अगर इतना फाइन हो रहा है तो मैं क्यों पे करूं, इससे अच्छा तो मैं कोई न्यू गाड़ी परचेस कर लूं या 6 लाख में तो मैं कुछ और परचेस कर लूं, ये सोच सकता है और बहुत से लोग ये सोचते हैं। उसी केस में लोग गाड़ी लेने आते ही नहीं है और साथ साथ गाड़ी 10-10 15-15 साल वैसे ही यार्ड में खड़ी रहती है। तो ऐसे ही गाड़ी का टेंडर निकाला जाता है जो कि 10-15 साल से गाड़ियां खड़ी है और कोई उसे लेने नहीं आया है, तो ऐसी गाड़ियों का टेंडर निकाला जाता है, बल्क में इसे बेचा जाता है या फिर ऑक्शन किया जाता है। सो बट आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होंगी। तो अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।